बाग्य से सफलता की प्राप्ति कर्म के साथ लाभ में उरुद्धी सफल होना है तो स्वयम को लगातार विकसित करना पड़ता है पड़ाही और आत्म विश्वास ये सफलता के मार्ग के दो महत्वपूर्ण अस्तंब्य है यहाँ बात पुरुष्षिक राशी के सभी जातको ने इस काल में मुख्य रूप से ध्यान में लिने चाहिए मंगल देव की अत्यन्त परिश्वमी राशी के रूप में पुरुष्षिक राशी की पहचान है लगातार प्रयास करना यह आपका स्ताई भाव है पढ़ाई में भी आप सफल होते हैं और फिर वह स्कूल के में का हार्तिक स्वागत करती हूं हम सितंबर दो हजार 24 मेहने के राशी बहुष्य को समझ रहे हैं आज हम रुष्चिक राशी के जातकों के लिए यह मेहना कैसा रहेगा इस पर विस्तार से वार्तालाब करेंगे विभिन दुरुष्टी कोन से इस महने के ग्रहस्तिति का ह हम शास्त्रोक्त विश्लिशन करने वाले हैं साथ ही वीडियो के अन्त में मैं आपको इस महिने करने वाला विशेश उपाए भी बताने वाली हूं इसलिए वीडियो को अन्त तक देखना न भूले व्यक्तितों की दुरुष्टी से जब हम विचार करते हैं तो राशी स्वामी की स्थिति महतो पूर्णा होती है रुष्टिक राशी के स्वामी मंगल देव की यात्रा अस्ठम स्थान से शुरू है कुंडली का अस्ठम स्थान बाधा परेशानी का स्थान माना जाता है इस लेकिन जब रुष्चिक राशी का विशे आता है तब इह राशी अस्टम स्तान में भी संगर्ष से विजय प्राप्त करने के लिए प्रयास करती है। कई बार सफल भी होती है उस रुष्चिक राशी से आपका व्यक्तित्व विकसित होता है। इस काल में आपके साथ होने वाला है इसी लिए इस काल का सद उपयोग करें। दहन परिवार वाणी की दुष्चि से विचार करें तो रुष्चिक राशी के लिए सितंबर महिना अत्यन्द शुबर हैगा। धनल आपके आउसर प्राप्त होना, ससुर्वाल के लोगों का घर पर आगमन होना, इस पद्दती से कुछ घटना हो सकती है। परिवार में आनंद का वातावरन बना रहेगा, वाणी अधिक प्रगल्ब होगी। निरर्थक बाते करना आपको वैसे भी पसंद नहीं होता, किसी भी विशय के अध्यन के साथ आप बात करते हैं और इस काल में भी वैसी बाते करने वाले हैं, इसलिए इस काल का पूरा उपयोग करें। पराक्रमें आप परिश्रम की दुरुष्टी से विचार करें, तो आप यदी निर्मान कर रहे हैं के व्यावसाय में हो, वास्तु का निर्मान कर रहे हैं हो, प्लॉटिंग के व्यावसाय में हो, तो इस मेने आप बड़ा परिश्रम करेंगे। परिश्रम के पेड को एक दीन फल अवश्य लगते हैं आज नहीं तो कल परिश्रम का फल अवश्य मिलता है इस बात को रुष्चिक राशी के सभी जातकों ने अवश्य दहान में लेना चाहिए है वास्तु वाहन भुमी सुकशान्ती की दुरुष्टी से विचार करे तो राशी स्वामी के साथ भी उन्होंने नौपंचम योग बनाया है साथ ही वेवक्रिय वस्ता में भी है आपके कर्मेश की दुरुष्टी भी शनीदेव पर है कुल मिलाकर विचार करे तो यह महिना विभिन अर्थों से आपके लिए सउख्य दायक एवं लाभ दायक रहेग वास्तु के शुभय योग निर्माण होंगे उससे लाभ प्राप्त होगा इस काल का पूरा उपयोग करे शिक्षा संतती प्रड़य की दुरुष्टी से विचार करे तो रुष्षिक राशी के जातकों के लिए थोड़ा अधीक परिश्रम करना अधीक पड़ाई करना आव करने वाले हैं साथ ही आप उच्च शिक्षा में हो तो उसमें भी आपको बड़ी सफलता मिलेगी इसलिए अधिक पड़ाई कर सफलता के मार्ग पर चलना यह इस महिने आपका लक्ष होना चाहिए इस बात को ध्यान में ले स्वास्त्य कर्जब प्रतिस्पर्दी विशेश रूप से मेडिटेशन करना आपका प्राथमिक आवशक्ता रहेगी क्योंकि आप लगातार कारेरत रहते हैं सदेव अग्रेसिव रहते हैं लगातार सोचते रहते हैं एक लक्ष आपके सामने रहता है इसलिए कही न कही विश्राम करना मेडिटेशन करना यह आप की प्रथम आवशक्ता रहेगी इस मैंने आपको उसकी विशेश आवशक्ता है ऐसा हम कह सकते हैं इस बात को भी आपने मुख्य रूप से ध्यान में लेना चाहिए उस अनुसार बरताव करने का प्रयास करना चाहिए यह सलह आपको दी जाती है नोक्री एवं व्यावसाय की दृष्टी से विचार करें तो जो रूष्टीक जातक नोक्री में है उनके लिए ये काल अधिक परिश्रम का अधिक संगर्श का सहयोगी और वरिष्टों से थोड़ी परेशानी का है इसलिए नोक्री करने वाले जातकों ने इस काल में थोड़ विपरिश्टी रहेगी व्यावसाय के लिए ये काल भाग्य का है ऐसा हम कह सकते हैं भाग्य से कोई प्रोजेक्ट मिलना लाभ प्राप्त होना उन्नति के बार्ग प्रशस्त होना ऐसी चीज़े आपके साथ हो सकती है इस काल का लाब उठाईए भाग्य एवं शुबसंकेत की रुष्टी से विचार करें तो रुष्टिक जातकों के लिए इस महीने कई शुबसंकेत निर्मान हुए है उसमें मुख्य रूप से कहा जाए तो आपके चतुर्त स्तान में शनी देव द्वारा शशर आजोग निर्मान हुआ है जिसे हम अत्यनत बड़ा शुबसंकेत क प्रभाव दाला है लाव के विभिन नवसर निर्मान किये है यात्रा के योग भी वही से निर्मान हुए है सबसे महतों पुरुन बात है कि करमेश का कर्मस्तान में होना वह भी रवी जैसा ग्रह यहां अत्यनत बड़ा शुबसंकेत है ऐसा हम कह सकते हैं ऐसे कई शुबसं करें कर्म की दृष्टी से विचार करें तो रुष्चिक राशी के लिए रवी देव की स्थिती महतों पुरुन होती है क्योंकि वे आपके कर्मेश है रवी देव की एक विशेष्टा है वे हर रोज एक और चलते हैं ऐसे रवी देव आपके कर्मस्तान में कर्मेश कर्मस् प्रिया ग्रह होने के कारण वह गुण आपने प्राकृतिक रूप से आएगा उससे आपको दीर्गकालीन लाभ प्राप्त होगा लाभ की दुरुष्टी से विचार करें तो रुष्टिक राशी के लाभस्तान में शुक्र देव विराजबान है जो भरपूर लाभ प्रादा करते हैं विशेश बात है कि आपके कर्मे श्रवी देव भी मेहने के दूसरे पक्वाडे में लाभस्तान में जाने वाले हैं मेहने के अंतमे लाभस्तान में आने वाले हैं जो तीश नियमों के अनुसार लाभस्तान में आने वाला हर ग्रह लाभ प्रादान करता है इस मेहन वे ये उन परदेश कमन की दुरुष्टी से विचार करें तो रुष्चिक जातक इस मैने बड़ा परिश्व करेंगे मौज मस्ती पर परिवार पर आपका खर्च होने वाला है रुष्चिक जातक सामानने रूप से अधिक खर्च नहीं करते लेकिन आप अपनी सभी जिम्मेदारियों को अवश्य पूरा करते हैं जब कोई चीज जिम्मेदारी के रूप में आपके साब ने आती है फिर चाहे वह पारिवारिक हो जीवन साती से संबंदित हो संतती से संबंदित हो उसे आप पूर्ण करते हैं इस पहने भी करने वाले ह हर सुभ एक नया दिन प्रकट होता है उसके बाद रात होती है अर्था दीन के बाद रात और रात के बाद दिन यह प्रकृति का चक्र है यह चक्र मनुष्च्य जीवन पर लागो होता है फल स्वरूप हर दिन हर किसी के लिए एक जैसा या समान नहीं होता कुछ दिन शूप कुछ अशूब्या तनावपुल्ण होते है उस दुरुष्टी से रुष्टिक राशी के लिए 11, 19 ये दिन शुभर रहेंगे साथ ही 9, 18 और 22 ये दिन अशूप तनावपुल्ण तथा संगर्ष से भरे रहेंगे इसी को ध्यान में रखते हुए इस मेंने कार्यों की योजना बनाई ये उपायों की दुरुष्टी से विचार करे तो जोतिश में छोटे-छोटे लेकिन बड़ा परिणाम करने वाले उपाय बताए गए है अशूबची जोंकि अशूबता कम करने का शूबची जोंकि बढ़ाने का उनमें सामर्थ होता है उस अनुसार सितंबर मैंने का विचार करें तो इस काल में रुष्टिक राशी के जातकों ने नारियल को लाल रंग के कपड़े में बांध कर उसे नदी में बाहा देना है आप उसे किसी मंदिर में भी रख सकते हैं ये उपाय आपने लगातार साथ मंगलवार तक करना है उसके शुबह परिणा प्राप्त होंगे इस प्रकार मेश से लेकर मिन तक हर राशी के लिए सितंबर 2024 कैसा रहेगा ये समझने के लिए हमने बारह वीडियो आपके इस चानल पर अपलोड किये है वीडियो अच्छा लगे तो लाइक श जोतिश लिखना ना भूले धन्यवाद शुभम भोतु हरर जोतिश घरकर जोतिश जोतिश का द्यहन तता शास्त्र की शास्त्रिय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबे प्रकाशित हो चुकिए है उनका अवश्य लाभ लीजिए प्लीज लाइक शेयर एंड स सब्सक्राइब दी चैनल और हां बेल आइकोन दा बना ना भूले धन्यवाद